सभी मित्रों को नमस्कार। Mantra Jadibuti gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मित्रों आपको मैं एक लीवर टॉनिक बताने जा रहा हूँ। देखिए, आजकल इस चीज़ की ज़रूरत जो है आजकल के समय में सबको है, कम उम्र से लेके बुजुर्ग तक इसलिए ज़रूरत है सबको। देखिए, पहले के ज़माने में जो है पुराने बुजुर्ग लोग होते थे, उस समय खेत का उगाया हुआ सब्जी, उगाई हुई, उगाया हुआ राशन, चावल, धान, जो चीज़ है, गेहूं है, सब एकदम समझ लीजिए गोबर के खाद से तैयार होता था। तो उस समय कोई बीमारियां नहीं होती थी, ठीक। और अब का जो खान पान और रहन सहन है, तो इसमें क्या है, ज़्यादातर जितनी चीज़ें आ रही हैं सब चीज़ केमिकल। आप अगर सेब फल भी अगर आप ताकत के लिए खा रहे हो तो वो भी कहीं ना कहीं केमिकल से तैयार हो रहे हैं। और सब्जियों में कुछ इंजेक्शन लगा के पैसे कमाने के चक्कर में लोग स्वास्थ्य, पैसे के लिए लोग इतने अंधे हो जा रहे हैं कि उनको स्वास्थ्य से किसी के मतलब नहीं है कि किसी का क्या बिगड़ रहा है क्या नहीं बिगड़ रहा है। और इसीलिए सबसे ज़्यादा आजकल बीमारियां भी आ रही हैं। ऐसी ऐसी बीमारियां आ रही हैं जो पुराने बुजुर्ग लोगों ने कभी सुनी नहीं, उस समय में कभी होती नहीं थी। तो ये उनके लिए देखिए, जब यूरिया खाद है, इन सब चीज़ों से, कोई फास्ट फूड है, ये सब चीज़ें खा खा के क्या होता है, पेट में इन्फेक्शन हो जाता है। तो अब इन्फेक्शन ख़त्म करने के लिए शरीर में ज़रूरी है, क्योंकि इन्फेक्शन की बीमारी भी कोई मामूली बीमारी नहीं है। शुरू में तो नहीं पता चलता है, लेकिन जब ये भी शरीर में जब फैलना शुरू होता है तो इसके भी बहुत भयंकर बीमारी होते हैं। जैसे गुर्दे में इन्फेक्शन होने की वजह से धात से भी धात की प्रॉब्लम होता है। किसी किसी को यूरिन से प्रोटीन आता है, वो भी इन्फेक्शन होने की वजह से होता है, ठीक। तो कई बीमारियां इन्फेक्शन से हो रही हैं। तो अब जैसे आप खाना खाना तो छोड़ नहीं दोगे, अब सरसों का तेल भी आ रहा है, कौन पिरवाने जाएगा सरसों लेके, वो भी केमिकली आ रहा है, जो चीज़ जितनी चीज़ें आ रही हैं। तो उन सबसे बचने के लिए इस दवा को सबको यूज़ करना चाहिए। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और जो लोग लंबे समय से सेक्सुअल प्रॉब्लम की या कोई गर्म दवा खा खा के, अल्कोहल पी पी के, ज़्यादातर जिगर मसाने में गर्मी बैठ गई है, ठीक है, और जो भी सेक्स पावर का इलाज, धात का इलाज जो भाई करना चाह रहे हैं, तो उससे पहले इस चीज़ का उपयोग करें। उसके बाद अपना आप इलाज करिए। वो उस दवा को जब खाते रहें आप, या सेक्सुअल प्रॉब्लम की, धात की, किसी भी की भी दवा, तो उसको खाने से पहले आप इसका एक महीने का कोर्स कर लीजिए, ठीक। उसके बाद जब आप कोई मर्ज की दवा खाएं तो उसके बाद आप इस दवा को कंटिन्यू करते रहें जब तक इलाज चल रहा है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, आपके ये गुर्दे को ताकत देगा, लीवर को ताकत देगा, अगर जिगर मसाने में गर्मी है उसको भी निकालेगा, ठीक। इसके मतलब बहुत से फ़ायदे हैं।
और बहुत से लोग होते हैं जो जिनको खाया पिया नहीं लगता है शरीर में, हमेशा कब्ज, गैस, बदहजमी, ये सब दिक्कतें रहती है। ये समझ लीजिए पेट की बीमारियों के लिए ऑलराउंडर है। लीवर, गुर्दे सबको ताकत देगी ये, ठीक है। तो इसको आप इस्तेमाल ज़रूर करें। और ठंडी का समय आ रहा है, अब ठंडक में तो जैसे गर्म चीज़ें, आप गर्म दवा खाओगे उसका भी बहुत गजब का रिजल्ट मिलेगा। और जैसे ठंडी में कुछ लोग बॉडी बनाना चाहते हैं तो देखिए ये मैंने एक पाउडर तैयार किया, ये सौ परसेंट नेचुरल आयुर्वेद है। अगर इसको लैब में भी आप टेस्ट कराना चाहोगे तो लैब में टेस्ट करा लो। ये नेचुरल बॉडी बनती है। इसको खाने के बाद आप अगर छोड़ भी दोगे तो आपकी, अगर आपने एक महीना खा लिया, एक महीने में आपका जितना वज़न बढ़ेगा छोड़ने के बाद भी घटेगा नहीं, क्योंकि छोड़ने के बाद अगर आपका दवा वज़न घट रहा है तो उसमें समझ लीजिए स्टेरॉइड मिला होता है। ये नेचुरली मैं कम से कम पाँच सात साल से इसको यूज़ करवा रहा हूँ। जिसको जिसको मैंने दिया है अभी तक उनकी अच्छी खासी बॉडी बनी है और दो तीन साल बाद भी उनका शरीर वैसे का वैसे ही है। बस इसमें यह है शर्त कि जैसे बॉडी जाने बनाने वालों के लिए तो बहुत अच्छा है और ऐसे भी लोग खा सकते हैं, ठंडक का समय है। ये पंद्रह दिन में ही आपके पूरे शरीर में चेंजिंग लाना शुरू कर देता है। जो गाल एकदम घुस गए गड्ढे में जिनके, वो भी गाल एकदम फूलना भरना शुरू हो जाते हैं। पंद्रह दिन में आपको अपने चेहरे पे खुद फर्क दिखने लगेगा। पंद्रहवें दिन में ही, तेरह से पंद्रहवें दिन में, बीस दिन के अंदर अंदर आपसे खुद कोई पूछने लगेगा भाई क्या यूज़ कर रहे हो। बस इसको जैसे बहुत लंबे समय तक वीर लोग जो बर्बाद कर देते हैं, वीर को भी बनाएगा और शरीर में एनर्जी, जैसे लोग सुस्त थके थके रहते हैं, एनर्जी को भी बढ़ाएगा। इस दवा की कीमत मात्र पंद्रह सौ रुपये की एक महीने की है। तीन महीना इसको खाना पड़ता है, तो ठंडक में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बस खाली धात के और स्वप्न दोष के रोगी इसको नहीं खा सकते हैं, उसका इलाज करें, ठीक। तो जिस किसी भाई को मंगाना हो ये मंगवा सकते हैं। सौ परसेंट गारंटी के साथ ये वज़न बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा, ये फेल नहीं है। तो चलिए इसके बारे में बताता हूँ, जिसको इलाज करना हो सेक्स पावर का किसी चीज़ का। इसमें आपको चंदनासव लेना है, अर्क बादियान लेना है, ठीक। और एक चीज़ मैंने यहाँ नहीं रखा है, वो अर्क मकोए, जिसके मतलब जैसे पाइल्स भी किसी किसी को होती है तो पाइल्स वाले मरीज़ को भी ये जो पाइल्स की दवा जो खा रहा है आप इसको मिला के खिला सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, गुदा द्वार में जो सूजन आ जाती है, मस्से निकल आते हैं, तो सूजन अगर लीवर में सूजन है तो सूजन को भी ये कम करेगी, ठीक। सूजन को भी आपके पूरी तरीके से ख़त्म कर देगी। गुदा द्वार में सूजन पाइल्स की वजह से उसको भी खर्च चंदनासो अर्क बादियान पाँच पाँच सौ एम एल की, ठीक। और ये शरबत बजूरी मौत दिल जिगरीन, जिगरीन की दो सीसी लेना है, ठीक। ये पाँच पाँच सौ एम एल की एक एक बोतल लेना है और अर्क मकोए को एक बोतल लेना है, ठीक। ये पांच चीज़ें आपको किसी एक बोतल में पांचों सिरप को जो है एक में ही मिला लेना है, किसी बड़े बर्तन में करके एक में मिला के फिर बोतल में भर लेना है।
तो इसको और अगर आप और पावरफुल बनाना चाहते हो तो इसके साथ एक चीज़ आप और ऐड कर लो, जिसका नाम है माजून दबी दुलवर्द। सुबह शाम माजून को आप तीन से पाँच ग्राम खा के और उसके बाद पाँच सौ एम एल वाला जो ये है, ये ढक्कन खोल के पाँच ढक्कन पानी और पाँच ढक्कन दवा अठारह साल से ऊपर वालों के लिए। अठारह साल से कम है तो तीन से दो ढक्कन, मतलब पच्चीस से तीस एम एल और अठारह के ऊपर वालों को तीस से पचास एम एल। माजून खाने के बाद ऊपर से ये आप पी लेंगे, ठीक। तो आप एक महीने में देखेंगे जैसे पेशाब पीली आती है, ये सब दिक्कत आपकी ख़त्म होने लगी। बहुत ही गजब की ये दवा है। और अगर आप वो नहीं माजून इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप केवल इन पांचों को जो मैंने नाम बताया इनको इस्तेमाल करें तो बहुत ही गजब का रिस्पॉन्स मिलेगा। तो जिन भाइयों ने मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे गुजारिश है सब्सक्राइब करें। आपको अच्छे अच्छे नुस्खे मैं बताता रहूँगा और आगे और अच्छे अच्छे मैं नुस्खे लाऊँगा। और वीडियो को मित्रों लाइक ज़रूर किया करें अगर पसंद आया करे, ठीक। तो ये इस दवा को आप इस्तेमाल करें, ज़रूर इस्तेमाल करें, अपने घर में बड़े बुज़ुर्गों को इस्तेमाल कराएं जो लंबे समय तक जैसे दवा खा चुके हैं, उनका लीवर कमज़ोर हो गया तो उनको भी बहुत ही गजब का फ़ायदा करेगा। दो तीन महीने इसको कंटिन्यू चला सकते हैं, छः महीने भी खाएंगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं इसको पिएंगे। धन्यवाद मित्रों। और इस दवा को जिसको मंगाना हो, ठंडक का समय है, जिनको बॉडी बनाने का शौक़ है, वज़न बढ़ाने का शौक़ है तो वो मंगवाएं। बस खाली धात और स्वप्न दोष के रोगी इसको नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं, इस चीज़ का ख्याल रखें। धन्यवाद।